नमस्ते, मैं Abhinav Lighthouse Souls में आपका स्वागत करता हूँ। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि सेल्फ हीलिंग कैसे करनी है। आ, ये वीडियो देखने से पहले I hope आपने मेरे जो पहले के वीडियोस हैं हीलिंग टेक्निक्स पे, गैश हो, रेजी हो, जोशिन कोकी हो, चेरियो, इन सब पे मैंने वीडियोस अलग-अलग बनाए हैं। I hope आपने वो सारे पहले देख लिए हैं, ऑरा स्वीपिंग वगैरह, ठीक है। अ, अगर वो नहीं देखें तो आप पहले वो सब वीडियोस देखिए, उसके बाद इस वीडियो पे आइए, ठीक है। अब हमको, अ, सेल्फ हीलिंग कैसे करनी है, तो सेल्फ हीलिंग का कैसा है कॉन्सेप्ट क्या है। आप सेल्फ हीलिंग करते हो तो आप क्या करते हो, आप रेकी को अपने अंदर कॉल करते हो, आप रेकी को अपने पूरे बॉडी में प्रवाहित करते हो। तो रेकी क्या करती है, पूरा लाइफ फोर्स एनर्जी को फ्लो करना स्टार्ट करती है, प्राण शक्ति को जहाँ जहाँ अटकी हुई है वो सारी एनर्जी को क्लियर। जैसे कीवी ड्रेनेक्स होता है ना, वो ड्रेनेक्स, अ, नाली बंद हो जाती है तो नाली में ड्रेनेक्स डाल दो तो पूरा नाली को खोल देती है। उसी तरह हमारे अंदर जो वायरिंग है, जिसमें कि जहाँ पे एनर्जी ब्लॉक होके रखी है, ठीक है, जिसकी वजह से प्राण शक्ति फ्लो नहीं कर पा रही, उस एरिया में हमको इलनेस हो जाती है। तो रेकी से वो क्या एनर्जी फ्लो होना स्टार्ट हो जाती है। तो डेली बेसिस पे आपको रेकी करना है, मतलब आप रेकी जब करते हो लेवल 1, उसके बाद आपको 21 दिन तो बिना किसी गैप के रेकी करना है, ठीक है। उसमें एक भी दिन का गैप आया तो आपको वापस से स्टार्ट करनी पड़ेगी 21 दिन। लेकिन उसके बाद भी ऐसा नहीं है कि आप रेकी बंद कर दो। रेकी बंद कर दोगे तो क्या होगा, वापस से ब्लॉक्स आपके बॉडी में आने स्टार्ट हो जाएंगे। वापस से फिर आपको एक 21 दिन का क्लेंजिंग प्रोसेस करना है। सपोज आपने रेकी किया, अ, सीखा, सीखने के बाद आपने प्रैक्टिस किया नहीं और 2 साल प्रैक्टिस नहीं किया, उसके बाद आप बोलते हो भाई मुझे स्टार्ट करनी है, तो आपको फिर वापस 21 दिन का एक वापस प्रोसेस करना पड़ेगा क्लेंजिंग का, सेल्फ रेकी का जो हम अभी डिस्कस कर रहे हैं वो आपको 21 दिन करके उसके बाद वापस आप कर सकते हो। एक बार आपने अट्यूनमेंट ले लिया है, अट्यूनमेंट लेने के बाद आपको कभी भी वापस अट्यूनमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका चैनल ऑलरेडी बन गया है, ठीक है। अ, तो अभी रेकी हीलिंग कैसे करना है, देखिए, अ, अ, रेकी हीलिंग, अ, आधे से आधे घंटे से 45 मिनट्स का प्रोसेस है। ये आप आधे घंटे में भी कर सकते हो, कभी टाइम कम पड़े तो 15 मिनट में भी कर सकते हो, ठीक है। जित कुछ टाइम के लिए करना अच्छा है, एटलीस्ट नहीं करने से अच्छा है, लेकिन 21 दिन में आपको बोलूँगा कि पूरा मन लगा के आप अच्छे से करो, because वो 21 दिन में आपका प्यूरिफिकेशन होता है, आपका स्पिरिचुअल डिटॉक्सिफिकेशन होता है। तो उसमें इस लाइक आपके घाव निकल के बाहर आते हैं, तो आप जितना वो रेकी करोगे तो आप उन पे बाम लगाओगे, उन घावों को आप ठीक करोगे, ठीक है। तो 21 दिन तो आप, आप मैं आपको बोलूँगा आधे घंटे से 45 मिनट्स आप डेफिनेटली रोज़ करो, एक फिक्स टाइम कर लो, मेरे को ये टाइम पे करना है। चलो, तो आप कैसे, आपको स्टार्ट कैसे करनी है, जब आप रेकी हीलिंग स्टार्ट करते हो सबसे पहले तो आप जगह ढूंढ लो। जगह आप ढूंढोगे तो आप मैट बिछा होना चाहिए नीचे, ज़मीन पे नहीं करना है बैठ के, नीचे मैट बिछा हुआ होना चाहिए। अगर आप, अ, पीछे टिक के अब अगर आप कर रहे हो, दीवार से टिक के कर रहे हो, तो दीवार और आप में बीच में कुछ कुशन या कुछ पिल्लो होना चाहिए, ठीक है, तकिया होना चाहिए, ताकि एकदम दीवार से आप सट के, दीवार से टच हो, टच नहीं हो आपकी पूरी बॉडी, अदरवाइज अब जो भी एनर्जी आप लोगे वो ग्राउंडेड हो जाएगी, ठीक है। तो वो आप एक चीज़ ध्यान रखो। सेकंड है, बेस्ट है अगर पॉसिबल हो तो ईस्ट डायरेक्शन को फेस करके बैठिए, ठीक है, बिकॉज ईस्ट डायरेक्शन से जो स्पिरिचुअल एनर्जी के करंट्स फ्लो करते हैं वो अपने को हेल्प करता है स्पिरिचुअल ग्रोथ में। तो रेकी एक स्पिरिचुअल प्रैक्टिस है पहले, ठीक है, हीलिंग तो साइड बाई प्रोडक्ट है, मेन रेकी एक स्पिरिचुअल प्रैक्टिस है। तो अगर आप ईस्ट को फेस करके करोगे तो बेस्ट है। सेकंड ऑप्शन है नॉर्थ, ठीक है, अदरवाइज ऐसा कुछ नहीं है, आप जो भी डायरेक्शन लो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अच्छा, अभी आपको पहले हाथ धोने हैं। हाथ धोने हैं मतलब हाथों में जनरली क्या, हाथों से रेकी फ्लो होती है। ये जो क्राउन चक्र से रेकी अंदर आती है, हार्ट, हार्ट चक्र तक जाती है, हार्ट से फिर हमारे हाथों से बाहर फ्लो होती है, ठीक है। तो आपको ये हाथ पहले धोने हैं साबुन से, क्योंकि अगर हाथों में जैसे हम काम करते हैं, जैसे लेडीज़ वगैरह काम करते हैं ड्यूरिंग द डे, तो हाथों में तेल वगैरह जमा हो सकता है, या फिर क्रीम लग, अगर जैसे क्रीम वगैरह लगाया है तो उससे क्या रेकी फ्लो नहीं हो पाएगी। तो हाथों को पहले साबुन से धो लो, नहीं तो नॉर्मल पानी से भी धो लो। आप रेकी से आपने हाथ धो लिए, उसके बाद आपको क्या करना है कि वहाँ जहाँ बैठे हो, अब ये सब ऑप्शनल है, आपको एक थोड़ा अच्छा एनवायरनमेंट बनाने के लिए आप वहाँ पे एक दिया जला सकते हो, ठीक है, या कोई कैंडल है, कैंडल सेंटेड कैंडल्स यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये सब थोड़ा सा एक माहौल बन जाता है तो आपको करने में और मज़ा अच्छा लगेगा, मतलब एक फीलिंग डिफरेंट आएगी। फिर, फिर आप एक म्यूज़िक चला सकते हो, जैसे रेकी पे बहुत सारे यूट्यूब पे आप देख लो, बहुत सारे है, reiki 3 मिनट बेल टाइमर है, 2 मिनट बेल टाइमर है, तो वो म्यूज़िक चला दो, हर दो दो मिनट में वो बेल बजती है, तो आप अलग अलग अपने हैंड पोजीशंस की तरफ लेके जा सकते हो। तो आप वो बेल टाइमर चला दो, वो वीडियो चला सकते हो, ऑप्शनल है, ठीक है, आपको करना हो तो करो, ठीक है। फिर आपको एक तो स्पाइन आप इरेक्ट रखो, ठीक है, आपका जो रीढ़ है, रीढ़ है जितना हो सके उतना इरेक्ट रखो। अच्छा, एक और चीज़, ये आप रेकी हीलिंग जो है वो बैठ के भी कर सकते हो, लेटे लेटे भी कर सकते हो, ठीक है, चेयर पे भी बैठ के कर सकते हो, नॉर्मल अपन पालथी मार के बैठते हैं वो भी कर सकते हो, लेट के भी कर सकते हो, मैं तो लेट के करता हूँ, ठीक है। जितना आप कंफर्टेबल हो उतना अच्छा आपका हीलिंग होगा, तो आप लेट के भी करो, ज़्यादा बेटर है, ठीक है। आ, उसके बाद आपको क्या करना है कि हाँ, जब आपकी हाथों से एनर्जी फ्लो करती है तो ये हाथों में भी चक्रास है, जैसे हमने चक्रास वाले वीडियो में समझा था, ये हर फिंगर टिप्स में चक्रास हैं, इसमें भी चक्र। तो आप पहले हाथों को ऐसा जर्क कर सकते हो या हाथों को ऐसा क्लैप कर सकते हो, तो इससे क्या वो सब चक्र एक्टिवेट हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद आप रेकी करो। अच्छा, अब रेकी करते करने से पहले अगर आप योगा कर लो, प्राणायाम कर लो, या E F T emotional freedom technique जो मैंने आपको अलग एक वीडियो में पूरा बताया है कैसे करनी है, आप वो करोगे तो क्या होता है, रेकी में आपके चैनल्स और खुल जाएंगे।
वायरिंग है, वायरिंग और वायरिंग क्लियर हो, जितनी वायरिंग क्लियर होगी, देखो एक तो रेकी अपने आप से आपकी वायरिंग क्लियर करने का कोशिश करती है, लेकिन अगर स्टबर्न ब्लॉक्स रहेंगे, बहुत ब्लॉक्ड रहेगी तो रेकी फ्लो नहीं कर पाती। तो थोड़ा अगर आप योगा प्राणायाम अगर करो, नाड़ी शोधन प्राणायाम करो या ईएफटी करोगे तो रेकी बहुत अच्छे से फ्लो हो पाएगी, उतना रेकी को मिलेगा फ्लो होने के लिए, ठीक है। अब जैसे मैं अपना रूटीन बताता हूँ, जैसे मैं सुबह पहले सूर्य नमस्कार करता हूँ, ठीक है, सूर्य नमस्कार करता हूँ, फिर थोड़े और आसनास करता हूँ, उसके बाद मैं प्राणायाम करता हूँ। प्राणायाम का मेरा जो उसमें नाड़ी शोधन मैं करता हूँ, उसके बाद मैं रेकी करता हूँ। तो उससे आपकी रेकी की इफेक्टिवनेस बहुत बढ़ जाएगी, क्योंकि आपकी सारे बॉडी खुल जाती है, आपकी सेल्स पूरी अलाइव हो जाती है। तो वो अप्रोच, आप एक अप्रोच है जो मैं आपको अपना अप्रोच बता रहा हूँ। आपके पास उतना टाइम नहीं होगा तो कोई बात नहीं, आप रेकी से ही स्टार्ट करो, फिंगर्स को थोड़ा झटक लो, ठीक है। आ, फिर आप E F T, E F T मैंने आपको बताया, वो टैपिंग का मैं अभी इसमें इतना कवर नहीं करूँगा, ये कुछ पॉइंट्स हैं, ठीक है, ये आप ऐसा टैप कर सकते हो, वो मैंने अलग से वीडियो मेरा आप देख सकते हो, उसमें आप वो टैपिंग करके आप थोड़ा और एनर्जी चैनल क्लियर कर लो, ठीक है। अच्छा, अब आपने ये सब कर लिया। अच्छा, मेटल का कोई भी चीज़, लेदर का कोई भी चीज़ है, हैवी ज्वेलरी, ये सब निकाल दीजिए, कंफर्टेबल क्लोथ्स में करिए, ठीक है। लेदर, मेटल, ये सब एनर्जी के फ्लो को ब्लॉक करता है, तो वो आप एक कर, कर दीजिए, ठीक है। आपको अगर अगरबत्ती, इंसेंस अगर कुछ जला के रखना है तो वो कर सकते हैं, बट वो कुछ ज़रूरी नहीं है, मैं ये सब चीज़ नहीं करता हूँ, सिर्फ मैं आपको जितना डिटेल में बताना, बता सकूँ उतना मैं बता रहा हूँ। आपने ये सब चीज़ कर लिया। अच्छा, अब हम हीलिंग कर, अब हम तैयार हो गए, अब हमको हीलिंग करना है अपना। हीलिंग कैसे करना है? सिंपल है, हम पहले गैशो पोजीशन में हाथ रखेंगे। गैशो पोजीशन में हम थोड़ा सेंटर्ड, अपने माइंड को थोड़ा शांत कर लेंगे, जो इतने सारे थॉट्स चल रहे हैं उनको शांत कर लेंगे। एक गैशो पोजीशन में बीस तीस सेकेंड, एक मिनट तक हम लोग थोड़ा सा अपने आप को रिलैक्स कर लिया। उसके बाद हम लोग यहाँ पे, हम लोग पहले रेकी को कॉल करेंगे कि रेकी प्लीज़ आप मुझे आइए और मुझे हील कीजिए। आप ऐसे बोल सकते हैं, रेकी, मैं रेकी का आभारी हूँ, मैं अपने सभी मास्टर्स, अपने सभी गाइड्स, अपने सभी एंजल्स को आभारी हूँ। प्लीज़ मैं रेकी और मेरे मास्टर्स, मेरे गाइड्स, मेरे एंजल्स से प्रे करता हूँ कि मुझे प्रोटेक्ट करें, मुझे गोल्डन लाइट में शील्ड कर दें, ठीक है। इमेजिन कीजिए माइंड में कि आप एक बहुत अच्छी गोल्डन लाइट में शील्डेड और प्रोटेक्टेड हो, और आप रेकी और अपने मास्टर्स को बोलिए कि मुझे प्लीज़ हेल्प कीजिए मेरी हीलिंग करने में, ठीक है। तो आप ये प्रेयर कर लो, ठीक है। अब इतना कॉम्प्लिकेटेड आपको मास्टर्स, गाइड्स, एंजल्स बोलने का नहीं जमता है, सिर्फ भगवान बोल दो। मैं भगवान का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। पहले हम शुक्रिया अदा करते हैं और रेकी को अपने अंदर बुलाते हैं, ठीक है। रेकी को अपने अंदर कॉल करते हैं कि रेकी आप मुझे हील कीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको जोशिन कोक्यू रेकी ब्रीथिंग, ठीक है। आपको इमेजिन करना है, आप सांस लेते हो, आप सांस लेते हो तो आप क्राउन चक्र खुल गया है और रेकी आपके अंदर आ रही है और आपके डैंटियन पॉइंट में इकट्ठा हो गई है। डैंटियन पॉइंट हम लोग जो डिस्कस किया, अपना नाभि से दो तीन उंगली नीचे डैंटियन जो हमारा एनर्जी सेंटर है उधर इकट्ठा हो गई है। फिर जब हम होल्ड करते हैं सांस को तो इमेजिन कीजिए पूरे बॉडी में भर गई है, और फिर जब हम एक्सहेल करते हैं तो भी इमेजिन कीजिए कि पूरे थर्ड आई से हाथों से रिलीज हो रही है। जैसे मैं अभी हाथों को ऐसे करा, ठीक है, आप इधर आप उस टाइम पे करने के टाइम पे आप हाथों को भी ऐसे कर सकते हो, बहुत रिलैक्सिंग है ये प्रैक्टिस, आप कभी भी कर सकते हो। ये जो रेकी ब्रीथिंग है ना, आपको बहुत रिलैक्स लगेगा, ठीक है। तो आपका जो स्ट्रेस पूरा दिन भर का पूरा तनाव निकल जाएगा अगर आप ये तरह का ब्रीथिंग अगर करते हो तो, ठीक है। तो आप थोड़ा सा हाथों को भी ऐसे करोगे तो आपको हाथों में भी सेंसेशंस फील हो सकते हैं, ठीक है। ये कर लिया, फिर आपको क्या करना है, रेजी हो थर्ड आई पे आप अपने हाथ लेके जाओ और बोलो कि रेकी आप प्लीज़ मुझे गाइड करो, मेरे हाथों की पोजीशन को गाइड करो, ठीक है, ताकि मैं अपने अच्छे से हीलिंग कर पाऊँ। ऐसा करके थोड़ा सा प्रेयर कर लिया। अब सबसे पहले आपको चिरियो पोजीशन, ठीक है, क्राउन चक्र पे हाथ रखना है, ठीक है, ऐसा हाथ रखना है तीन मिनट के लिए। ये आपका पहला पोजीशन हो गया। अच्छा, अब हम एक चीज़ समझ लेते हैं। देखिए रेकी में कहीं पे भी कोई set number of hand positions नहीं है कि भाई मेरे को अलग कि ये इतने इतने जगह मेरे को हाथ हाथों को रखना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। पहली बात तो ये समझ लेते हैं हाथ क्यों रखने हैं अलग अलग। जब मैं बोलता हूँ रेकी इंटेलिजेंट एनर्जी है तो हाथों को अलग अलग जगह रखने की क्या ज़रूरत है। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये समझने की चीज़ है, रेकी तो इंटेलिजेंट एनर्जी है, लेकिन आपने अगर ब्लॉक्स जमा के रखे हैं अपने बॉडी में, बहुत जितना भी पास्ट में जो भी आपको एक्सपीरियंसेस हुए, हेट, फियर, गिल्ट, उन सब की वजह से हमारे बॉडी में ब्लॉक्स क्रिएट हो जाते हैं, एनर्जी ब्लॉकेजेस। तो रेकी तो ट्राई करेगी बेस्ट वे फाइंड करने के लिए कि उस एरिया को जाके हील करे, लेकिन बिकॉज ऑफ दोज ब्लॉक्स वो हील नहीं कर पा रही। तो हम जब हैंड पोजीशंस रखते हैं अलग अलग, तो हम एक तो रेकी हमारे क्राउन से होके फ्लो कर रही है उधर, हम हाथों से भी उसको गाइड करते हैं रेकी को। हम रेकी को एक्चुअली हेल्प करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तरह से हमारा पूरा बॉडी की हीलिंग हो सके। तो देखिए सबसे इम्पोर्टेंट है, डॉक्टर उसुई जिस तरह से, डॉक्टर मिकाओ उसुई जिस तरह से हीलिंग करते थे, तो वो कोई भी हैंड पोजीशंस यूज़ नहीं करते, कोई स्टैंडर्ड हैंड पोजीशंस यूज़ नहीं करते थे, वो पूरा पूरा अपने इंट्यूशन से हीलिंग करते थे, ठीक है। वो अब जब हम रेकी रेजी हो करते हैं तो यहाँ हम रेकी को बोलते हैं ना कि हमको गाइड करो कि हाथ कहाँ कहाँ रखने, तो फिर वो वेट करते थे गाइडेंस का, ठीक है। अब फिर क्या हुआ, जब डॉक्टर हयाशी ने और मैडम तकाते ने रेकी को स्टैंडर्डाइज किया, लोगों तक पहुंचाना स्टार्ट किया, तो उनको ये नीड लगी कि बिगिनर जो है, बिगिनर स्टूडेंट जैसे आप हो, आप रेकी लेवल 1 सीख रहे हो, तो आपको एटलीस्ट एक गाइडेंस होना चाहिए कि भाई 12 या 18 पोजीशंस में आपको हाथ रखने हैं, तो इस वजह से उन्होंने ये पोजीशंस बनाए। तो 12, 18, 24, कोई पता नहीं है कि कोई what is the exact number of positions. आप इंटरनेट पे ढूंढो, आपको सारे पोजीशंस मिल जाएंगे। आपको वो पोजीशंस करने हैं, आप वो पोजीशंस कर लो। लेकिन मैं ये, मैं पर्टिकुलरली ये बिलीव करता हूँ कि जो चक्रास जो हैं हमारे, ठीक है, उन चक्रास पे आप तीन-तीन मिनट हाथ रख लो, ठीक है। ये आपका क्राउन चक्र, 3 मिनट आप इधर हाथ रखो, ठीक है। उसके बाद आपका थर्ड आई चक्र। अब थ-, क्राउन और रूट चक्र को छोड़ के बा-, बाकी जो 5 चक्र है वो आगे भी साइड है, पीछे भी साइड है। आपको आगे भी साइड में हीलिंग देनी है, पीछे भी साइड में हीलिंग देनी है, सिर्फ आगे आगे नहीं करना तो पीछे वाला साइड छूट जाएगा। तो आप जब थर्ड आई चक्र पे है तो आप हाथ ऐसे रख सकते हो, एक लेफ्ट हैंड आगे राइट हैंड पीछे, ऐसे करके आप हीलिंग दे सकते हो 3 मिनट के लिए, ठीक है। 3 मिनट में पूरा 3 मिनट अगर आपको ऐसे नहीं जमता तो आप ऐसे भी हीलिंग दे सकते हो, ठीक है। फिर आप थ्रोट चक्र पे आ जाओ तो थ्रोट चक्र में आप ऐसा लेफ्ट हैंड आगे राइट हैंड पीछे ऐसा करके कर सकते हो, ठीक है। फिर आपको ड्यूरिंग द 3 मिनट्स आपको अगर लगे तो आप ऐसे भी हाथ रख सकते हो, ठीक है। उसके बाद हार्ट चक्र, हार्ट चक्र पे जब आ-, आते हो तो एक हाथ आगे रहेगा और एक हाथ जो है वो एक हाथ आप पीछे रखो, ठीक है। अब ये सारे जो हैंड पोजीशंस हैं मैंने अपने, अ, अलग से जो मैनुअल में सारे हैंड पोजीशंस के फ़ोटोज़ भी डाले हैं, तो आप वो देख सकते हो, ठीक है। तो आप इस तरह से एक हाथ, अब एकदम हार्ट पे आपको हाथ रखने में डिफिकल्ट हो तो थोड़ा बैक, बैक पे रख लो, नीचे रख लो हाथ, ठीक है। बट एक हाथ ट्राई करो अगर पीछे रह सके, लेफ्ट हैंड पीछे राइट हैंड आगे, ठीक है। तो आप ये ऐसा कर लो, ठीक है। उसके बाद आप अपना सोलर प्लेक्सस पे हाथ रख लो। सोलर प्लेक्सस जो नाभि से तीन, तीन, तीन उंगली ऊपर सोलर प्लेक्सस। Then आपका सेक्रल चक्र, सेक्रल चक्र कहाँ है? आपके जननांगों पे, उधर आप हाथ रख लो। फिर एकदम नीचे रूट चक्र, ठीक है, रूट चक्र एकदम नीचे हाथ रख लो, ठीक है। अब जब आप हाथ रखते हो तो आप एक चीज़ ध्यान रखना, हाथ रखना है तो हाथों को ये उंगलियां जोड़ के रखनी है, उंगलियां ऐसे ऐसे नहीं रहेगी, ऐसे रहेगी तो रेकी एनर्जी डिस्पर्स हो जाएगी। ऐस, ऐसे रखेंगे तो रेकी एनर्जी बराबर फ्लो कर पाएगी, ठीक है। उसमें भी बेटर है अगर आप ऐसे, एक तो ऐसे है हाथ, ठीक है, अगर आप ऐसे रख सको कप शेप में, कप शेप में क्या होता है, हाथ ऐसा पिरामिड शेप बन गया तो रेकी एनर्जी और अच्छे से फ्लो अप फ्लो हो पाएगी, ठीक है। तो ये ऐसे करके भी आपको अगर करता है तो ऐसे ही बनो, अदरवाइज ऐसे कर लो, ठीक है। अच्छा, सात आपने चक्रों पे हाथ रख लिए तीन तीन मिनट। उसके बाद आप दोनों घुटने एक एक करके यूज़ करो, या एक हाथ एक घुटने पे रखो, दूसरा हाथ दो घुटने में रखो। अगर आप जल्दी में हो, इतना टाइम नहीं है, तो आप ऐसे कर सकते हो। फिर आपके तलवे, तलवों पे एक हाथ आप, मतलब दोनों तलवे को ऐसा आप कप कर लो, ठीक है, तलवे को कप कर लो और एक हाथ आप एक तलवे पे रखो या दूस-, दूसरा हाथ दूसरे तलवे पे रखो, तो वो हो गया। तो सात तो अपने ये पोजीशन हो गया, दो घुटने नौ, और दस, ग्यारह, ग्यारह पॉइंट्स आपके हो गए। ग्यारह पॉइंट्स पे आपको हीलिंग देनी है। उसके अलावा अब आपको लगता है सपोज कि आपको कोई और पॉइंट, जैसे आंखों पे देनी है, अगर आपको लगता है शोल्डर्स पे देनी है तो शोल्डर पे दो। कहीं पे आपको दर्द वगैरह महसूस होता है तो उस एरिया को थोड़ी ज़्यादा दो हीलिंग, ठीक है। अपने ऐसे जॉइंट्स को दे सकते हो आप, ठीक है, ऐसा लीवर वगैरह को दे सकते हो, ठीक है, पेट को दे सकते हो, ऐसा चेस्ट को, चेस्ट को ऐसा ऊपर इधर चेस्ट को दे सकते हो। बैक है तो आप ऐसा बैक में दे सकते हो, अपर बैक है, फिर लोअर बैक है तो ऐसा लोअर बैक में रख सकते हो हाथ। जहां आपको हाथ रखने का मन करे वही आप अपना थोड़ा इंट्यूशन के साथ रहो, ठीक है। शुरू में आप डेफिनेटली जो मैं आपको बता रहा हूँ कि आ, आ, आप तीन तीन मिनट चक्रा पे रखो, लेकिन आगे जाके आप थोड़ा इंट्यूशन अपना इम्प्रूव करो। आपका इंट्यूशन जहाँ बोलता है हाथ रखने के लिए उधर आप हाथ रखो। तो आपने ये सब कर लिया, ठीक है। अच्छा, अब रेकी करते वक्त आपको जो भी सेंसेशंस हो सकते हैं, गर्म ठंडा वगैरह सेंसेशंस हो सकते हो, परफेक्टली नॉर्मल है। आपने रेकी सेंसेशंस में वीडियो में मैंने पूरा डिटेल में बताया, ब्यूजन का और रेकी सेंसेशन के वीडियोस में मैंने सब डिटेल में बताया, आप वो वीडियोस देख लो, ठीक है। फिर अच्छा, आप रेकी करते वक्त आपको बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होने की ज़रूरत नहीं है कि मेरा रेकी किस तरह से काम कर रहा है। देखिए, रेकी को आप अपना काम करने दो। आपने हाथ रख दिए ना, आपने अपना काम कर दिया। आपने, आप आधा घंटा बैठ के आप रेकी को प्रे कर लिया कि रेकी मुझे हील करो, आप आधा घंटा बैठे हो ना, आपने अपना काम कर दिया। अब रेकी को अपना काम करने दो, ठीक है। आप एक, एक, एक कृतज्ञ भाव से बैठ सकते हो। देखिए, रेकी हर एक को नहीं नसीब होती है, ठीक है। जितना भी हम चाहें कि लोगों को रेकी में, रेकी में लेके आएँ, रेकी जिसका नसीब रहता है उसको मिलती है। आप, आप आज उस पॉइंट पे हो कि आप रेकी ने आपको, आपको उचित माना है, इसलिए आप रेकी कर पा रहे हो। ऐसा नहीं है कि आपने रेकी को चूज़ किया है, रेकी ने आपको चूज़ किया है। तो वो कृतज्ञ भाव रखो अपने अंदर और आप एक लव के वाइब्रेशन में रह के आप अपनी हीलिंग करो, ठीक है। जस्ट बी, मतलब बी अ विटनेस, साक्षी भाव में रह के हीलिंग करो। कोई बात नहीं अगर थॉट्स आते हैं जाते हैं, कोई बात नहीं। आप इसको मेडिटेशन की तरह भी बना सकते हो। ये जो आप आधा घंटा कर रहे हो, जस्ट आप अपने ब्रेथ पे फोकस करो, पेट अंदर बाहर हो रहा है उस पर फोकस कर सकते हो, या नासिका से आपका सांस अंदर बाहर जा रहा है उस पर फोकस रख सकते हो, ठीक है। वो फोकस भी रखो तो एक रेकी भी हो जाएगी, मेडिटेशन भी हो सकता है आपका, ठीक है। तो ये हो गया। अच्छा, आपने ये सब कर लिया, आधा घंटा पौन घंटा का आपका हो गया। अब आपको क्या करना है, जब आपको लगे अब कंप्लीट हो गया मेरा रेकी हीलिंग, ठीक है, तब आपको सिर्फ thanks बोलना है। आप वापस गैशो पोजीशन में अपने हाथ लेके आओगे और यहाँ पे आप thanks बोलोगे रेकी को, thanks अपने मास्टर्स को। Then आप ये प्रे कर सकते हो रेकी को और अपने मास्टर्स को कि मुझे अगले 24 घंटे तक एक गोल्डन लाइट में शील्डेड और प्रोटेक्टेड रखे, ये आप अपनी एनर्जी को प्रोटेक्ट कर सकते हो इस तरह से। ये आप जब आप सोचते हो, आप इमेजिन करो बहुत अच्छे से गोल्डन लाइट से 24 आवर्स के लिए आप प्रोटेक्टेड हो, ठीक है। फिर आप क्या कर सकते हो, आपको क्या करना है, आपको अपना हाथ, अब ये जो हाथ रहते हैं जिनसे हमने हीलिंग किया है, वो हाथों में एनर्जी स्टक हो जाती है, जो बायोप्लास्टिक डर्ट जिसको बोलते हैं। तो आपको हाथ सिंपल क्या करना है, आपको हाथ ले जाके नल में आपको साबुन से धोने हैं, साबुन से अपने हाथ धो लो, ठीक है। अगर हाथ ज़्यादा गर्म होंगे तो आप थोड़ा वेट करो ठंडे होने का, ठीक है। कई बार हाथ गर्म हो जाते हैं, जितना ज़्यादा रेकी फ्लो होती है उतना ज़्यादा हाथ गर्म हो सकते हैं, तो आप थोड़ा सा वेट करो, हाथों को थोड़ा ठंडा होने दो, ठीक है। तो आप हाथ धो लो, फिर आप एक ग्लास पानी पी लो, ठीक है। ग्राउंडिंग, उस वो ग्राउंडिंग में हेल्प करता है, आप एक गिलास पानी पी लो। तो ये हो गया आपका रेकी हीलिंग, ठीक है। 21 दिन तो आपको करना है, एक भी दिन। अच्छा कब करना है, दिन में कभी भी कर सकते हो, रात में कभी भी कर सकते हो, कोई बाउंडेशन नहीं है, ठीक है, कभी भी कीजिए। हाँ, ओनली थिंग इज़ मैं ये रेकमेंड करता हूँ सुबह तो आप ट्राई कीजिए कि करें, बिकॉज क्या होता है पूरा दिन आप एनर्जी यूज़ करते हो, आप जैसे मोबाइल को देखो चार्ज करते हो ना, आप सुबह मोबाइल को पहले चार्जिंग पे लगा देते हो, तो उसी तरह आप अपनी खुद की बॉडी को भी चार्ज पे लगाओ, ठीक है। जब आप ये रेकी हीलिंग करते हो तो क्या हो रहा है, सिंपल है, आपने जैसे फ़ोन में चार्ज किया वैसे ही आप जो लाइफ फोर्स एनर्जी से अपने आप को पूरा भर रहे हो, चार्ज कर रहे हो, फिर वो पूरी एनर्जी आपको ड्यूरिंग द डे काम आएगी यूज़ करने के लिए, ठीक है। फिर अच्छा, अब आपने सुबह कर लिया रेकी, सुबह करके आप निकले, उसके बाद अब शाम को जब तक आप घर आते हो तब तक आप पूरे दिन में आप स्ट्रेस वगैरह सब थोड़ा बहुत तो आ ही जाता है अपने पे, ठीक है। तो आप जब शाम को रेकी करते हो घर आने के बाद, तो बहुत अच्छा वे है, खाना खाने से पहले आप रेकी कर सकते हो, ठीक है, ताकि जो भी घर में आप मतलब आपके जो भी एनर्जी बॉडी में स्ट्रेस वगैरह आया है वो सब रिलीज़ हो जाए। तो अगर आप ये करोगे तो आप अपना फैमिली, फैमिली टाइम बहुत अच्छे से कर सकते हो, आपको जो स्ट्रेस वगैरह निकाल सकते हो इस तरह से, तो फैमिली के साथ ज़्यादा अच्छे से टाइम स्पेंड कर सकते हो। अगर वो पॉसिबल नहीं हो तो खाना वाना खा के जब आप सोते हो, तो जब आप लेट गए सोने के लिए, तब आप अपना क्विक एक एक मिनट, और शाम को जब आप करते हो तो आपको ज़रूरी नहीं तीन तीन मिनट पूरा करना है, एक एक मिनट भी करोगे चलेगा, ठीक है। अ, कितनी बार करना है देखिए उसका कोई लिमिट नहीं है, ठीक है। आपको जितनी बार भी लगे, दिन में 3 बार 4 बार भी करना है, कोई प्रॉब्लम। देखिए रेकी क्या है, एनर्जी, रेकी इतनी इंटेलिजेंट एनर्जी है कि वो एडजस्ट करती है यूज़र के लिए, यूज़र से एडजस्ट करती है। मतलब जैसे सपोज मैं रेकी कर रहा हूँ, मेरी रेकी की रिक्वायरमेंट डिफरेंट होगी आपकी रेकी की रिक्वायरमेंट से, ठीक है। आज मैं बहुत अगर स्ट्रेस्ड हूँ, ठीक है, तो मेरे को ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहेगी। मेरा एक्सपीरियंस है जब मैं रेकी करता हूँ, जिस दिन मैं बहुत जैसे सपोज स्ट्रेस में हूँ तो मेरे हाथों से सेंसेशन से मुझे पता चलता है बहुत ज़्यादा रेकी फ्लो हो रही है, मेरे को मिल रही है। जिस दिन एकदम कूल है, चिल है, ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं, तो उ-, उस दिन ज़्यादा रेकी में हाथों में मेरे को सेंसेशंस नहीं होते। अब ये मेरा एक्सपीरियंस है, ज़रूरी नहीं है आपको हाथों में सेंसेशन हो तभी रेकी फ्लो हो रही है। रेकी हमेशा फ्लो होती है। आपका एक बार अट्यूनमेंट हो गया तो आपका कंटिन्यूस रेकी, आप जब इंटेंशन लोगे, आपके दिमाग में थॉट आ गया कि मेरे रेकी फ्लो हो वो थॉट से रेकी हाथों से फ्लो होने लगती है, ठीक है। तो रेकी पूरे पूरा थॉट से फ्लो होती है। तो आप दिन में शाम को कभी भी कर सकते हो। मैं ये सजेस्ट करूँगा सुबह तो आप कर ही लो, एक टाइम बिठा लो, आधा घंटे का आप हीलिंग कर लो। शाम को दस मिनट का सेशन कर लो, ठीक है। सोने से पहले अगर आप रेकी हीलिंग करते करते सोओगे तो बहुत अच्छा है, ठीक है, बहुत अच्छे से आपको नींद आएगी, तो वो भी आप कर सकते हो, ठीक है। आ, कभी भी कर सकते हो रेकी हीलिंग, है ना। लेडीज़ जैसे पीरियड्स हैं तो भी आप लेडीज़ कर सकती है रेकी हीलिंग, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आ, तो ये कुछ मैंने पॉइंट्स आपको बताए हैं। अगर आपको कोई भी इसमें डाउट होगा प्लीज़ आप मुझे कभी भी कांटेक्ट कर सकते हैं। 21 डेज़ तो आपको करना है, उसके बाद भी आपको जारी रखना है। अट्यूनमेंट के बाद 21 डेज़ रेगुलर, उसके बाद भी आपको चालू रखना है और बहुत आपके लाइफ में चेंजेस आने लगेंगे, पॉजिटिव चेंजेस आने लगेंगे, आपके ब्लॉक्स क्लियर होने लगेंगे इस प्रैक्टिस से, ठीक है। तो थैंक यू सो मच, आपने ये वीडियो देखा, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। Thank you so much.